जय हिंद साथियों, आज हम बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी शेक बना रहे हैं। व्रत में भी काम आएगा और डेली कभी भी आप इसको पी सकते हैं। आप नाश्ते के रूप में भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो एप्पल हमने ले लिए हैं। एप्पल को बहुत अच्छे से धो लेना है और इन्हें हमें साफ़ कर लेना है, छिलके निकाल लेने हैं। बारीक वाले कद्दूकस की साइड से हमें इसे कद्दूकस करना है। तो चलिए पहले ये काम कर लेते हैं।
तो साथियों, एप्पल को मैंने धो के साफ़ करके बारीक साइड से कद्दूकस करके ये ले लिया है। इसका रंग इसलिए बदल चुका है क्योंकि इसे फटाफट हमें कद्दूकस करके डालना होता है, रखना नहीं होता है, लेकिन मैंने दिखाने के लिए रखा है, इसलिए इसका रंग थोड़ा बदल चुका है। ये मैंने दूध में गुड़ घोल लिया है। चीनी के बजाय आप गुड़ घोलेंगे तो ज़्यादा पौष्टिक आपका शेक बनेगा। तो इस एप्पल को, एक एप्पल मैंने कद्दूकस करके दूध में डाल लिया, सेंधा नमक एक चुटकी डाल लिया क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं, और दूसरा कद्दूकस करके भी हमने एप्पल इसमें डाल लिया है। तो इसको हम मिक्सी जार को चला लेंगे और अच्छे से इसको घोलेंगे एप्पल को दूध के साथ में। जो हमने गुड़ का दूध तैयार करके रखा है उसको भी हम इसी में डाल लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी ये लगता है गुड़ के साथ में। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना साथियों। ये देखिए, शेक बनके हमारा तैयार हो चुका है और इसको हमें ताज़ा ताज़ा ही पीना है और बहुत ही हेल्दी है। इसे व्रत में भूख भी नहीं लगती है। पूरे दिन आप जो है एक से दो गिलास अगर पी लेंगे तो उसमें रह सकते हैं। आपको रेसिपी कैसी लगी ज़रूर आप बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाय, जय हिंद।